हलो दोश्तों सिर्फ एक वीडियो का यूज करके आप रियूज कंटर हटा सकते हैं अगर आपके चैनल पर आया है तो एक वीडियो कौन सी होगी कैसे होगी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी होगी अपील करते टाइम हमने तीनों चैनल पर तीनों चैनल की वीडियो को देखा रियूज कंटर हटाया और मोनिटाइज किया मैं आपको इस्टेप बाइस्टेप एक चीज़े बताऊं उसके पहले आप उन तीनों चैनल के पहले तो वाटसेप पर चैट देख लीजिए एक एक मेरे चैनल पर कोई भी ऐसी वीडियो नहीं अपलोड की जाती जिसमें कोई भी आपको गुम्राह या फेक बाते बताई जा वही बाते मैं बताता हूं जो मैं खुद करता हूं जो मैं एक्स्पीरियस करता हूं अधरवाइस मैं कोई बात आपके साथ सेरी नहीं सबसे पहले मैंने इनके तीनों लोगों के चैनल को कैसे मोनिटाईज किया है एक एक करके step by step समझते हैं जब भी आपके चैनल पर used content आता है तो यूटूब को लगता है कि आपके चैनल पर कहीं न कहीं दूसरे का कोई content है जिसकी वज़े से यूटूब ने आपके चैनल को demonetize कर दिया ह और आपके चैनल के लिए उसने अपील का एक option दिया है कि अगर यूटूब से कहीं गलती हुई है तो आप अपील करके यूटूब को बताईए यूटूब आपके चैनल को दुबारा से monetize कर देगा तो अपील का अगर option आया है तो ये मान लेना कि कहीं न कहीं यूटूब को भी लगता है कि आपके चैनल पर कुछ परसंट चांस है कि monetize हो जाए चैनल आपका पहली बात ये ध्यान रखना माइंड में एक दम बिठा लेना जब भी आपके चैनल पर अपील करने का option आया है तो अपील करते टाइम आपको क्या क्या ध्यान में रखना है और अपील करने से पहले आपको अपने चैनल पर सबसे पहले जाईए टैग, टाइटल, जिसनल चल जाएंगे लेकिन थम्मनेल एक भी नहीं चलेगे ठमनेल आपका सभी वीडियो का अलग-अलग होना चाहिए एक भी थम्मनेल एक जैसा नहीं होना चाहिए यसे ध्यान अगना दूसरा आपके वीडियो में जितनी वी वीडियो में information दिये वो information authentic हो, knowledgeable हो और किसी का copy किया हुआ ना हो, सारा content आपका हो, अगर आपने किसी का कोई भी content copy किया है, जैसे कि serial वीडियो, जैसे कि big boss वीडियो, जैसे कि copyright किसी का है और आपके वीडियो पर आ गया है, तो आपका वो वीडियो reuse में आएगा, अब आप आपको appeal करना है, आपको appeal करने के पहले कोई video delete नहीं करना है, ऐसा YouTube कहता है, मैंने बहुत सारे channel monetize करा है, video delete करवा के, लेकिन मैं आपको suggest करूंगा, आप video delete मग करिए, आपको डर लगता है, तो आप video भी delete मग करिए, आप video को private कर दीजे, वीडियो को private करने के बाद, आपको एक video create करना है last video जिनके channel पर appeal का option नहीं आया reapply कर रहे है मैं उनके लिए video बता रहा हूँ उनको अपने channel पर एक video बनानी है वीडियो में ये बोलना है जैसे appeal के video बनाते हैं same to same वैसे video बनाना है अपने youtube channel पर जिससे की youtube जब आपके channel को review करे तो उसे detail में पता चल जाए कि आपके channel पर क्या क्या कैसे कैसे है क्योंकि YouTube हमेशा आपके latest video को देखता है latest video को देखेगा, पुरानी video को देखेगा और जिस पर सबसे ज़्यादा views हैं वो वाली video देखेगा तो ये video YouTube देखता है और ये video देखने के बाद YouTube आपके channel को moratize करता है ये बात हो गई उनके channel पर जिनके channel पर reapply करना है अब बात करते हैं, अगर आपके channel पर appeal करने का option आया है तो appeal करने के पहले आपको जो जो चीज़े बताईए उसे follow करना उसके बाद अपील करने के पहले आप दो तीन चीजे और ध्यान में रख लीजे अपील वीडियो आपको एक बनानी है अपील वीडियो में आपको ये बताना है आप वीडियो इडिट कैसे करते हो आपकी lighting क्या है अगर light यूज करते हो तो नहीं है तो कोई बात नहीं आप video suit कैसे करते हो यह भी बताना है कि video camera कौन सा आपके पाल mobile कौन सा वो सब कुछ दिखाना है अगर आप कुछी लिखकर काम करते हो इस्क्रिप्ट लिखते हो तो वो दिखाना है अगर आप song बनाते हो तो song बनाते कैसे हो वो दिखाना है अगर singer हो गाना गाते हो तो वो दिखाना है पियानो बजाते हो तो वो बताना है serial की video upload करते हो तो serial से detail बताना है यह सारी चीजे आपको YouTube को बतानी है उस appeal के video में appeal की video आपकी जो बनेगी वो 5 मिनट से छोटी होगी appeal के video में starting की line आपको पैसे रखना है हलो डियर ती मेरा नाम का नाम हो लैना और आपको अपने चैनल का आपको बना ऐसे बताना है मेरे चैनल का नाम अपको सामने लगात है और और मैं आजफे इस वीडियो में अपने चैनल के बारे में आपको बताने वाली हूं या वाला हूं जो भी आप बोलें तो यह चीज आपको अपील वीडियो में बोलना है स्टार्टिंग में उसके बाद आपको एक उसके बाइस डिखाना है उसके बाद आपको यूटूब पर अपलोड करें अपलोड करें और ले जाकर पेस्ट करने के बाद आप अप्पील कर दीजिए अपील करेंगे विदिन एक दिन के अंदर एक वीडियो से आपका यूटूब चैनल मोटाई हो जाएगा ये बाते मैंने आपको जो बताई हैं 100% genuine, 100% effective, 100% working है अगर आप मेरी बताई हुई बातों को step by step follow करते हैं तो आपका चैनल अगर मोटाई नहीं होता है आप 2-3 बार से परिसान है और आपको लगता है कि अगर आप मेरे साथ जुड़ेंगे तो आपका चैनल मोटाई हो जाएगा आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं हमारी membership लेना चाहते हैं और हमारे साथ जोड़कर अपने चैनल को मोनटाइज करना चाहते हैं तो सामने आपको दो इस्टाग्राम की आईडी दिख रहे हैं इन आईडी पर मैसेज करिए लिखिए मैं आपके साथ बात करूँगा गानिए औरृशु अपने चैनल को मोनटाइज भी niaगये अगर हमारे चैनल को तो प्लीज कर लिजिये क्योंकि सब्सक्राइब करने कीबाद आपको यहां पर बहुत सारी इंफॉर्मेंशन और भी मिलेंगी और यहां पर बूर डेक कुम